साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक नई क्लास में। आज का टॉपिक होगा वर्गमूल, और वो भी भाग विधि से। आप ये क्लास स्पेशली PVRstudy ऐप में देख रहे हैं या यूट्यूब पे देख रहे हैं, कहीं भी देख रहे हैं, ये बिल्कुल शुरू से है, इसमें कोई पार्ट कटा नहीं है। भाग विधि से वर्गमूल, ठीक है। और पहला पार्ट है, अगर इसका दूसरा पार्ट आएगा तो लास्ट में हम बताएंगे आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। आइए, क्लास नंबर कुछ भी हो, इससे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मैंने यहाँ 23 ए डाल दिया है कुछ क्लास के अकॉर्डिंग, तो इसको लेकर के बिल्कुल भी डाउट में ना रहें कि काहे को हमारा 23 नंबर नहीं है, हमारे में तो कुछ और दिख रहा है, ठीक है। आप सिर्फ टॉपिक देखिएगा बस कि हाँ ये टॉपिक आपको मिला है। इसके पहले आपको गुणनखंड विधि से वर्गमूल घनमूल मिला होगा, अगर नहीं मिला है तो नंबर पे कांटेक्ट करिएगा, मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, जैसे नॉर्मल संख्याएं होती हैं उनका हम वर्गमूल आराम से निकाल लेते हैं, पूर्ण वर्ग संख्याएं। लेकिन ऐसी संख्या जो पूर्ण वर्ग नहीं होती है उसका वर्गमूल निकालने के लिए बड़ा पचरा करना पड़ता है, मतलब समझ रहे हो, मतलब बहुत लफड़ा करना पड़ता है। देखो कैसे कैसे का का समझिए, जैसे ये है ना, तो उसके पहले हम आपको थोड़ा सा ये दिखाना चाहेंगे। सभी को दिख रहा क्लियर? जैसे मैं एक लाइन दिखाना चाहूँगा जूम करके, अगर आप देख सको तो सभी को क्लियरली दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? यहाँ पर कुछ ऐसे नंबर दिख रहे हैं, जरा ध्यान से देखना प्यार से। जैसे वन है तो वन का वर्गमूल एक वन आ रहा है, पूरा पूरा एक गिनती आ रही है ना। जैसे टू है तो आप देखो टू का वर्गमूल दशमलव में आ रहा है, आ रहा है ना, क्लियरली दिख रहा है। अच्छा, एक चीज यहां पर देखना साथी मेरे, जैसे संख्या चार है, इसका वर्गमूल दो है, एक पूर्ण संख्या। वैसे अगर संख्या नौ देखें तो इसका भी क्या है, तीन है। वैसे इधर साइड में अगर पच्चीस देखो तो इसका क्या है, पाँच है। और ये मैंने जो तीन सफेद कलर से घेर रखा है, इनके जो वर्गमूल है दशमलव में नहीं है, बोलो है ना। हाँ, बाकी जो भी आपको दिख रही सभी का वर्गमूल दशमलव में दिए हैं। क्या मतलब है इसका? मतलब ये है कि जो ये संख्याएं हैं ये पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं। कौन सी? जिनके वर्गमूल दशमलव में नहीं है वो सभी क्या है भैया, पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर हैं। आप एक काम करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए, तो आपको ये क्लियरली समझ में आएगा जो लिखा है। क्वालिटी वीडियो का बढ़ता है, आप बढ़ा लेंगे, 180 कर लेंगे तो क्लियर दिखेगा। चलिए हो गया, ठीक है। आइए, थोड़ा सा कुछ छूट रहा होगा तो वो मैं आपको दिखा दूंगा, उसके लिए आप बिल्कुल भी बेफिक्र रहें। अगर कहीं छूट छाट रहा है हल्का फुल्का तो डोंट वरी भैया। चलो ये लो, मस्त दिख गया पूरा नीचे तक हो गया। तो ऐसी संख्याएं जिनका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या मिल जाती है उनका तो आसानी से आप गुणनखंड विधि से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हमें नौ का वर्गमूल करना है, नौ का वर्गमूल हम आराम से ऐसा कर सकते हैं।
ऐसा, क्योंकि एक जोड़ा बन जाएगा तीन का, तीन आ गया आंसर। लेकिन अगर हम आपसे बोलें कि भैया नौ का नहीं करना है, हमें सात का वर्गमूल करना है, तब एम क्या करोगे? इसको गुणनखंड विधि से हल करना पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर। तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर का तो वर्गमूल आप गुणनखंड विधि से ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैंने आ, कोई और ले लिया, मान लो कि चलो चौंसठ ले लिया, चलो चौंसठ, तो इसका वर्गमूल आप आराम से कर लोगे। इसके अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे? दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ, ये हो गए दो के क्या अभाज्य गुणनखंड। इसमें दो दो का आप जोड़ा बनाओगे, क्लियर? कितने जोड़े बन रहे हैं जरा देखना और बताना। एक दो तीन, तीन जोड़ा बन रहा है, एक एक जोड़ा से एक एक दो निकलेगा, इस तरीके से आएगा प्लस माइनस आठ। ये क्या हो गया? वर्गमूल। कौन सा विधि? गुणनखंड विधि। बट भाग विधि से ऐसा कुछ नहीं होता है, भाग विधि में थोड़ा दिमाग ज़्यादा खपाना पड़ता है। देखो कैसे बताता हूँ। पहली बात तो इसमें यह डिसाइड होना चाहिए कि आपको दशमलव के बाद कितने अंक तक इसका वर्गमूल निकालना है। जैसे मान लीजिए अगर फॉर एग्जांपल इसका वर्गमूल ऐसे आता है 1.14125725 वगैरह वगैरह, तो कहाँ तक निकालोगे? किसी किसी में अनलिमिटेड जाता है, ख़त्म नहीं होता है, तो कितने अंक तक निकालोगे? तो हमने लिख रखा है तीन अंक तक, ठीक है। तीन अंक के बाद हम नहीं निकालेंगे, चाहे ये निकले चाहे जहाँ जाए। चलिए सब क्लियर, नो डाउट, इतने में कोई दिक्कत ना किसी को। चलो भैया आओ, गुड। तो अब क्या करोगे? अब हम वो संख्या लेंगे जिसका हमें वर्गमूल निकालना है। ऐसे हमने संख्या ले लिया और ऐसे हराई फना लिया ऐसे, बस। अब वो संख्या यहाँ पे लिख देंगे नीचे। ध्यान रहे हमें दो अंक तक निकालना था, तीन अंक तक, तो हम दशमलव लगा के दो दो का जोड़ा ऐसे बना लेंगे, ऐसे दो दो का पेयर बना लेंगे, ठीक है, क्लियर। कितना? जितना अंक तक हमें निकालना था, हमें तीन अंक तक लिखा है निकालना है, तो हम दशमलव के बाद तीन अंक का पेयर बना लिए, क्योंकि वर्गमूल में दो दो का जोड़ा बनता है। अब क्या करना है साथ ही मेरे ध्यान देना, अब यहाँ पर एक ऐसी संख्या लिखना है जिसका वर्ग दो से छोटा हो या दो के बराबर हो। वर्ग तो आप सभी जानते हो कि नहीं जानते हो? जैसे वन का वर्ग क्या होता है, one into one equal one. वैसे टू का वर्ग क्या होता है, two into two equal four. इसी तरीके से थ्री का वर्ग three into three equal nine, और इसी तरीके से फोर का वर्ग तो four into four equal sixteen. क्या समझा आपने? ये क्या है? वर्ग है संख्याओं के, स्क्वायर है। समझते जाना क्या करना है, आगे देखना।
क्लियर? अब देखो, कोई ऐसी संख्या जिसका वर्ग दो से छोटा हो तो भैया पहले जो है वर्ग एक है, फिर चार है, फिर नौ है, फिर सोलह है तो वही पहला वाला है वन। तो वन का वर्ग क्या है? दो से छोटा है तो हम वन ऐसे लिखेंगे। ठीक है, ये वन हमारा हो गया, खत्म। और यहाँ भी वन लिखेंगे। अब आगे समझना, ये दोनों तो जुड़ जाएगा यहाँ पे। क्या होगा साथी मेरे, जुड़ जाएगा, लेकिन ध्यान रहे इसको यहाँ फटा के ना लिखना, यहाँ इसके बीच में जगह छोड़ के लिखना है। और ये वन यहाँ भी लिखोगे, यही तो मेन है। यानी हम जो भी गिनती ले जाएँगे उसे चार जगह लिखेंगे, ऊपर यहाँ और यहाँ दो जगह, यहाँ वाला दोनों जुड़ जाएगा, ठीक है। और फिर अब क्या होगा, ये घटेगा यहाँ से, ये घटेगा जैसे घटता है, तो यहाँ से घटेगा तो कितना आएगा वन, यहाँ भी सटा के लिखना। अब इतना पहला स्टेप खत्म। अब साथियों दशमलव के बाद वाला यहाँ पे हमें एक जोड़ा उतारना है। हमने जोड़ा उतार लिया, लेकिन उसके पहले ऊपर दशमलव बढ़ा लेंगे क्योंकि हमने दशमलव के बाद वाला जोड़ा नीचे उतारा है। क्लियर? समझते चलना स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के, ठीक है। आज कोई कमेंट नहीं पढ़ूँगा, कमेंट ना पढ़ने से ना क्लास बहुत बेहतर होती है, कमेंट पढ़ने से दिमाग डाइवर्ट हो जाता है। आइए, अब कोई ऐसी संख्या लेना है जिसका स्क्वायर करने पर सौ से छोटा आए, सौ के बड़ा ना जाए, स्क्वायर यानी वर्ग करने पर। जरा आप सोचो और बताओ, जैसे चार का स्क्वायर सोलह हो गया, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो गया, वैसे सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। इतना तो जानबे करते हो ना, हाँ कि नहीं जानते हो? जानता हो ना भैया। तो नौ का स्क्वायर कितना होगा? एट्टी वन, और दस का स्क्वायर हंड्रेड। यानी ऐसी संख्या लो जिसका स्क्वायर या तो हंड्रेड हो जाए और या तो फिर हंड्रेड से मतलब छोटा रहे, बड़ा ना हो। आइए, अगर आप कहोगे कि दस ले लें तो नहीं बनेगा। क्यों? इसलिए नहीं बनेगा, यहाँ पे समझना, जो भी संख्या आप लोगे, जैसे मान लो हम कहें कि दस बार ले जाएँ, वैसे किसी भी संख्या में कभी भी अगर आप भाग देते होंगे तो दस बार कभी ले नहीं जाते हैं। कभी देखे हो? नहीं ना। जैसे यहाँ पे देखना, मान लो कि अगर हमें दो से भाग करना है बीस में, तो हम दुई दहम्मा आइफे बीस लिख दें, ये गलत तरीका है, ये सही नहीं है, ऐसे नहीं करते हैं। बेसिक कंसेप्ट अगर बात करें तो ऐसे नहीं करते, गलत है। तो हम कभी भी दस बार इकट्ठा भाग नहीं ले जाते दो अंक में, मतलब एक ही अंक में ले जाते हैं भाग कभी भी। तो पहले हम एक बार ले जाएँगे, दो एक कम दो, इनको घटाएँगे जीरो आएगा शेषफल, ऊपर से जीरो उतारेंगे। अब हमने ऊपर से जीरो उतार रखा है, इसमें भाग ले ही जाना है, तो एक बार ले जाएँगे ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए जीरो बार ले जाते हैं और इन्हें घटाएँगे फिर से जीरो आएगा, ये खत्म, ये तरीका है। समझ में आया? तो उसमें भी हम दस बार तो नहीं ले जा सकते हैं, तो कितनी बार, नौ बार ले जाएँगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आओ नौ बार ले जाते हैं तो नौ ऊपर भी लिखेंगे, नीचे भी, यहाँ ऐसे बनेगा। देखना समझना भी क्या क्या होता है।
नौ बार भाग ले जाने का यही मतलब है, यानी आप जो गिनती पहले जोड़े हो, जितनी बार आप भाग ले जाओगे फिर उसको ऐसे ऊपर नीचे लिखोगे, जैसे यहाँ लिखा था, समझ रहे हो? नौ बार जाएगा नहीं, मुझे पता है। अगर नौ बार ले जाएँगे, देखो होता क्या है, नाइन नाइन जा एट्टी वन, कैरी आया कितना एट, और नाइन टू जा एटीन, एटीन में एट जोड़ोगे कितना होगा ट्वेंटी सिक्स। अब देखो इससे कई गुना ज़्यादा होएगा, इसके बाप के दादा के बराबर। कहाँ उस सौ था, कहाँ एक सौ इकसठ हो गया, दो सौ इकसठ, तो गलत है ये, ठीक है। तो इतनी बार आप नहीं ले जाओगे, फिर कितनी बार जाएगा, सवाल ये है। आओ सही सही बताएँ तो चार बार जाएगा। हम्म, चार बार जाएगा क्या, जरा देखो। हाँ चार बार अगर ले जाएं तो ऊपर चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार। अब चार का इनमें गुणा होगा चौबीस में, समझ रहे हो? ये तरीका होता है भाग विधि। थोड़ा सा समझना है, अगर नहीं समझ में आएगा पहले में, दूसरे सवाल में आएगा, तीसरे में आएगा, टेंशन नहीं लेना है, बस समझते चलना है। अब चार का चार में गुणा करेंगे, सोलह का छः हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ। अब इनको घटाएंगे, ऊपर चार लिख दिया था, कोई दिक्कत नहीं। अब इनको घटाएंगे, छः में से चार गया, सॉरी छः गया दस में से तो चार, इसमें से उधार गया था, ये बचा नौ, नौ में से जीरो, ये जीरो, इसको जोड़ देंगे चार चार आठ और इसको दो, खत्म, कोई दिक्कत ना। इसको अब मैं थोड़ा छोटा कर सकता हूँ स्क्रीन को, अगर आपको कोई आपत्ति ना हो तो। वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, नहीं क्लियर आ रहा तो आ जाएगा। आइए अब देखिए साथियों, हमें क्या करना है, हमें दशमलव के तीन अंक तक ले जाना था, तो पहली हम ज़रूरत के अनुसार पहला जोड़ा उतार लिए थे। अब फोर आया है, बहुत छोटा हो गया इसकी अपेक्षा अट्ठाईस के, तो हम दूसरा का जोड़ा भी यहाँ उतार लेंगे। अब ये चार सौ हो गया। अब इसमें भाग कितनी बार जाएगा, जरा आप देखो और समझो। अगर दो बार भाग जाएगा तो हम यहाँ पे दो लिखेंगे। देखो इसको थोड़ा इधर खिसकाओ भैया, इधर थोड़ा खिसका के, इसीलिए कहता हूँ लिखिए। अगर दो बार भाग जाएगा तो हम यहाँ दो लिखेंगे, ठीक है। थोड़ा कलर बदल देते हैं तो अच्छा लगेगा थोड़ा सा समझ में ज़्यादा। अगर हम दो बार, ए चलना यार, दो बार ले जाएंगे तो यहाँ दो लिखेंगे, समझना। तो दो बार नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि इनका जब गुणा करेंगे दो दूना चार और दो आठ सोलह, हाफिल एक, दो दूना चार एक पाँच, तो ज़्यादा हो रहा है। इसका मतलब ये टू टाइम नहीं जाएगा। तो कितना टाइम जाएगा फिर? वन टाइम जाएगा। कितना? वन टाइम। तो आप इसे वन टाइम ले जाओ भैया, चलो वन टाइम ले जाओ तो इनका फिर मल्टीपल होगा, याद रखना ऐसे, ठीक है। बात समझ में आई? ये ऊपर जुड़ जाता है, लेकिन इसको आपस में ऐसे गुणा करते हैं, फिर यहाँ लिखते हैं और फिर इनको जोड़ लेते हैं। ये चीज़ समझते चलना। तो वन का वन में वन वन जा वन, वन का एट में तो वन एट जा एट, वन टू जा टू, खत्म। इनको जोड़ लीजिए, एक में एक जुड़ेगा, दो यहाँ सटा के नहीं लिखेंगे हम, दो यहाँ लिखेंगे, थोड़ा इधर खींच के।
और ये आठ और ये दो। ठीक है, कोई डाउट ना? इनको घटाइए, दस में से एक गया तो नौ नौ में से आठ गया एक। इसमें से उधार गया था, ये बना था दस, ये तीन बचा है एक सौ उन्नीस। समझते चलना, अभी हमारा दो अंक तक दशमलव के चला गया है। ये वन गया था ना, यहाँ भी तो वन लिखना था भाई साहब, दो अंक तक हो गया। इनको थोड़ा सा हम और छोटा करना चाहते हैं, लेकिन इनको ज़्यादा छोटा करने की बजाय हम इनको छोटा कर दें, क्योंकि इनका काम ख़त्म है ना अब। ठीक है, जिससे आपको बातें समझ में आए। इनको साइड में रख देते हैं, अब आप सवाल पे ध्यान दीजिए, उनको देखना होगा, थोड़ा पीछे कर लेना, वीडियो देख लेना। चलिए, मेन तो यही है बुढ़ाऊ, है ना। अब क्या करोगे भाई साहब, अब देखो, अब आप ऊपर वाला तिफर का जोड़ा भी यहाँ उतार लोगे। देखो एक जोड़ा यहाँ उतारा था, एक यहाँ तिफर का उतार लिया। अब इसमें कितनी बार भाग जाएगा? लगभग चार बार जाएगा। मुझे कैसे पता, क्योंकि मैं बार बार लगाया हूँ, लेकिन मैं ट्राई करके आपको दिखा दूँ, अगर पाँच बार ले जाऊँगा तो क्या होगा? तो यहाँ पाँच लिखना पड़ेगा, यहाँ भी पाँच। इनका गुणा करिए तो पचम पच्चीस, हाफिल दो, पाँच दूना दस, दो बारह, हाफिल एक और पाँच अठे चालीस, एक इकतालीस, हाफिल चार, पाँच दूना दस, चार, चौदह। देखो ग्यारह हज़ार नौ सौ था, ये चौदह हज़ार हो गया, काफ़ी ज़्यादा हो गया, तो ये नहीं जाएगा, ये मैं आपको पहले ही बता चुका था। ठीक है, तो चार बार जाएगा ये, फिर कितनी बार? चार बार। चार बार ले जाके देखो, चार चौक सोलह छः हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, और चार अठे बत्तीस का दो हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह। देखो ग्यारह हज़ार दो सौ छियानवे और ऊपर ग्यारह हज़ार नौ सौ, बहुत सही बैठ रहा है ना। चार बार गया तो ऊपर क्या करेंगे हम, चार लिख देंगे। समझते चलना बच्चा, इनको जोड़ोगे तो चार चार आठ, इधर एक थोड़ा जगह छोड़ के लिखना, और ये दो और ये आठ और ये दो, इनको आप घटा लीजिए। दस में से छः गया चार, नौ में से नौ गया जीरो, इसमें से एक उधार गया था, ये बचा आठ, आठ में से दो गया छः। घटाना आप सभी को आता होगा। चूंकि हमें दशमलव के सिर्फ दो अंक तक निकालना था, तीन अंक तक, इसलिए हमने ख़त्म कर लिया। अब इनको नीचे ही छोड़ देंगे, इसमें कुछ नहीं करेंगे। ठीक है, तो सो आप इसको ऐसा लिख सकते हो मोटा मोटा, क्या ऐसा लिख सकते हो कि संख्या दो का जो वर्गमूल है, यहाँ पर दो लगा के वो 1.414 होता है, four one one point four one four. ठीक है, this is the correct answer. कोई डाउट ना किसी को? देखिए लंबा समय लग सकता है क्योंकि बातों को समझना है और सीखते चलना है। ये हो गया आपका भाग विधि से वर्गमूल। क्या हो गया? भाग विधि से वर्गमूल। कोई डाउट ना किसी को? No doubt.
आइए, आगे बढ़ते हैं। खत्म, ठीक है। तो ये हो गया, डन। चल भैया, अगला, ये तो आप सभी को पता है, इनको सबको तो आप कर ही लेते हैं। जैसे अब तीन का वर्गमूल कैसे होगा? अगर आपसे हम कहूँ कि चार का वर्गमूल तो आप आराम से कर लेते चार का वर्गमूल, लेकिन तीन का वर्गमूल कैसे होगा? तो इसका भी दशमलव के तीन अंक तक निकालेंगे। कितने अंक तक निकालेंगे बाबू भैया? तीन अंक तक, ठीक है? ऐसे आप किसी भी संख्या का निकाल सकते हो। तो सबसे पहले आप ऐसे लाइन खींचोगे और तीन के बाद में ऐसे तीन जोड़ा बना लेंगे, क्योंकि दशमलव के बाद हमें तीन अंक तक ले जाना है। अब कोई एक ऐसी संख्या बताओ जिसका स्क्वायर करें तो तीन आए या तीन से मतलब ज़्यादा ना हो, उसके बराबर आ जाए। तो एक का स्क्वायर एक होता है, दो का स्क्वायर चार होता है। तो तीन या तीन के बराबर आने के लिए सिर्फ़ एक ही एकमात्र ऐसी संख्या है। तो इनको ऐसे लिखोगे, ऊपर भी वन लिखोगे। अब ये एक का एक में गुणा करके यहाँ पे एक, इनको घटा लेंगे आपस में कितना आएगा? दो। इनको जोड़ लोगे कितना आएगा? दो। खत्म। पहला स्टेप इतना ही। अब आगे क्या करोगे बच्चा समझना, ऊपर का पहला जोड़ा यहाँ उतारो। अब अगर हम एक बार भाग ले जाएँगे यहाँ देखना तो ऐसे होगा, एक का ऐसा में गुणा होगा इक्कीस होगा। अगर दो बार भाग ले जाएँगे तो बाईस दूना चौवालीस, तीन बार भाग ले जाएँगे तो तेईस तिहैया, अरे मैं बोल काहे को रहा हूँ, देखो तेईस तिहैया मतलब ये, अगर तीन बार ले जाएँगे तो ऐसे बनेगा ये, ऐसे, ठीक है। तो तीन त्रिका नौ और तीन दूना छः, बहुत छोटा है उसके अपेक्षा, तो ये काफ़ी ज़्यादा जाएगा। मीन्स कितनी बार जाएगा? जैसे तीन का भाग बीस में आजमाओ तो सॉरी दो का भाग बीस में दस बार जाता है ना, तो नौ बार ट्राई कर लो। नौ बार ट्राई करने का मतलब है ये बनेगा, यानी उनतीस एफ और नौ का गुणा, तो नौ नौ इक्यासी, हासिल आया आठ, नौ दूना अठारह, दो बीस छः छब्बीस, दो सौ इकसठ आएगा जो कि ज़्यादा है। क्या है? ज़्यादा है। तो बच्चा दशमलव के बाद वाला जोड़ा यहाँ उतार लिए हो तो यहाँ दशमलव बढ़ा दो, भूलो नहीं। तो ये नौ बार तो जाएगा नहीं, आठ बार जाएगा फिर पक्का है। कितना बार? आठ बार। यहाँ का दो लिख लो। अगर आठ बार ले जाएँगे तो क्या सही होगा? नहीं, मुझे लगता है आठ बार भी गलत है। क्यों? क्योंकि अट्ठाईस अट्ठे देखो, अट्ठाईस अट्ठे देखो, आठ अट्ठाईस चौंसठ का चार हासिल छः, आठ दूना सोलह चार बीस दो बाईस, तब भी ज़्यादा जा रहा है। आठ बार भी ज़्यादा जाएगा, ये सात बार जाएगा। कितनी बार? सात बार। सात का गुणा करोगे, यहाँ पे तो हम चिन्ह फिलहाल गुणा नहीं लगाएँगे, इनको जोड़ते हैं तो ऐसे लिख देंगे सात चार ग्यारह, सॉरी सात सात चौदह, हासिल एक दो एक तीन। अब इनका गुणा भी करते हैं, वो यहाँ लिखते हैं, तो सात का सात में सात सत्ता उनचास, हासिल चार। अब सात का दो में सात दूना चौदह और चौदह चार अठारह, सही बैठ रहा है ना?
कोई डाउट नहीं? चलो। अब देखो भैया, यहाँ पे बचेगा ग्यारह। घटाना तुम्हें आता है सबको। हमने क्या किया? पहला जोड़ा उतार लिया था ऊपर से, उसका काम खत्म हो गया यहाँ तक। अब हम दूसरा जोड़ा उतारेंगे। अब इसमें फिर से भाग करेंगे। क्लियर आ रहा सभी को? चलो। अब कोई ऐसी संख्या बताओ, जैसे अगर वन बार ले जाएँगे तो इसका गुणा होगा तो एक तीन सौ इकतालीस हो जाएगा। अब चूंकि वो ग्यारह सौ है तो काफ़ी बड़ी संख्या चाहिए। जैसे तीन का भाग ग्यारह में कितनी बार जाएगा? तीन बार लगभग ना? तो तीन बार ट्राई करिए। तीन बार ट्राई करने का मतलब ये है बच्चा कि यहाँ आप ऐसे तीन तीन लिखोगे। ठीक है? तो तीन तरीका नौ, तीन चौक बारह, हाफिल एक और तीन तरीका नौ एक दस। तीन बार में इतना बैठ रहा है। सही बैठ रहा है बहुत अच्छा से। अगर चार बार ले जाना चाहूँ तो? तो ये चार बार ले जाना चाहोगी भैया तो तीन चार, फिर ये चार हो जाएगा। समझना अभी तक जैसे बताया हूँ, चार बार ले जाने का मतलब ऐसे हो जाएगा। तो ये फोर फोर जा सिक्सटीन, कैरी आया वन, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवनटीन, और फोर थ्री जा ट्वेल्व वन थर्टीन। तो ज़्यादा जा रहा है फिर वो फोर टाइम, थ्री टाइम जाएगा, ऊपर भी थ्री बढ़ा लो। चलो भैया इनको घटाओ। दस में से नौ गया एक नौ में से दो गया सात, इसमें से उधार गया था, ये सब खत्म। इनको जोड़ेंगे तीन तीन छः और चार और तीन। नो डाउट किसी को, ये हो गया आपका दो स्टेप का ज़ीरो उतर चुके हैं। अब बाकी बचा हुआ ज़ीरो उतारिए, तीसरा स्टेप वाला उतार लिया यहाँ पे। अब देखो भाई साहब, तीन का भाग छः में कितनी बार जाएगा? सात में लगभग दो बार जाएगा। कितनी बार? लगभग दो बार। तो अगर हम तीन चार छः इसमें अगर हम दो बार भाग ले जाना चाहें तो ऐसे बनेगा ना? तो दो दूना चार, दो छंग बारह, हाफिल एक, और दो चौका आठ एक नौ, और दो तिहाई छः। बहुत सही बैठ रहा है, इससे आगे और कुछ हो भी नहीं सकता है। तीन बार तो ले चले गए थे ना हम। कितना बार जाएगा? दो बार ना? चलो ठीक है, दो बार ले जाओ। ऐसे दो बार का मतलब यही हुआ। तो दो दूना चार, दो छंग बारह, हासिल एक, दो चौका आठ एक नौ, और दो तिहाई छः। इनको जोड़ेंगे, इधर साइड में लिख देंगे चार, और ये छः, और ये चार, और ये तीन। इनको इधर घटाओगे भैया, और वैसे भी हम दो बार ले जा चुके हैं, हमारा आंसर ऊपर आ चुका है, लेकिन इनको घटा के छोड़ते हैं। दस में से चार गया छः, नौ में से दो गया सात, इसमें से एक उधार गया था, ये ज़ीरो। दस में से नौ गया एक। कोई डाउट नहीं किसी को? तो ये हो गया आपका तीन अंक तक खत्म, इसके आगे नहीं करना है, नहीं तो और भी कर सकते हैं अभी उसको हम। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं अतः under root three equal one point seven three two. बहुत से लोग आपको रटाते हैं ये मान वान ना।
पता है ना आपको? चलो भाई छापो फटाफट। नाम नहीं बोलूँगा किसी का, सिर्फ़ पढ़ाई पे ध्यान। ओनली काम नॉट नाम। चलिए दस का वर्गमूल कितने लोग कर लेंगे ईमानदारी से बताओ, हाथ उठाओ। चलो टेन का वर्गमूल भाग विधि से कर लोगे? अच्छा दशमलव वाला तो मैं बता रहा हूँ, चलो एक नॉर्मल वाला ऐसे कर लेता हूँ जो हल हो सकता है रियल में। एक सौ चौवालीस इसको करते हैं इस विधि से क्या बनता है, चलो देखो। वन फोर फोर, अब इसमें पीछे से दो दो अंक पर क्या करेंगे, जोड़ा बनाने के लिए बनाते हैं पेयर ऐसे चिन्ह, ठीक है। अब वन में पहले वाले जोड़े में ले जाएँगे तो वन का स्क्वायर ही वन के बराबर या आसपास हो सकता है, तो वन वन जा वन, ठीक है। क्या करोगे, इनको इधर जोड़ोगे तो एक एक ये दो, और इनका गुणा करना, वन वन जा नहीं इधर हो गया, इनको घटाओगे खत्म जीरो। अब आगे समझना क्या करोगे, दशमलव तो यहाँ कहीं लगा है नहीं, तो दशमलव से कोई मतलब है नहीं। अब ऊपर से आप फोर्टी फोर उतार लोगे, इसमें भाग कितनी बार जाएगा, आपको पता है कि भाग हमें ऐसे करना होता है, यहाँ पे ऐसे मालूम है, बताया हूँ। तो दो दूना चार, दो दूना चार, चौवालीस, ऊपर दो बार गया, ये जुड़ गए तो दो दो चार और ये दो, और ये घट गए तो हो गए ख़त्म, यानी जीरो शेषफल आ गया, मतलब ये हो गया यहीं पे ख़त्म। तो आपका वर्गमूल कितना आया, कितना आया, बारह आया ना, कितना आया, बारह ना। तो ये हो गया आसान सा सवाल। देखो बिना दशमलव वाला भी इसमें हो जाता है, ऐसा नहीं है, ये ऐसी चक्की है जिसमें आसान वाला तो और आसान से हो जाएगा, इसमें खतरनाक वाले किए जाते हैं, ठीक है। तो इतना लिख लीजिए आप लोग, कोई डाउट है तो बताइए। आइए अब ये नंबर आप होमवर्क करेंगे, कोई डाउट ना इसमें। ये क्या पढ़ रहे हैं आप, भाग विधि से वर्गमूल करना, भाग विधि से घनमूल भी पढ़ाऊंगा अगली क्लास में। आओ देखो इसका भी दशमलव के तीन अंक तक ले जाना है, तो पहले हम तीन जोड़ा बना देते हैं दशमलव के बाद, ठीक है। तो पहले वन का स्क्वायर करेंगे तो वन होगा, दो का करेंगे चार होगा, अगर तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ होगा। तो तीन बार हम ले जाते हैं पहले, कितनी बार, तीन बार। तो तीन बार ले गए तो तीन त्रिक का नौ। समझना है यहाँ पे मैं क्या कहना चाहता हूँ, समझना। इनको इधर जोड़ दो, तीन तीन छः, इनको घटा दो, एक आएगा, ठीक है। ये ऊपर से एक जोड़ा उतार लिया।
कोई डाउट ना किसी को? हमने क्या किया, तीन टाइम ले गए। अब भैया होगा का यहाँ पे, हमने इनका तो ख़त्म कर दिया, ऊपर से एक जोड़ा उतार लिया, जोड़ा उतार लिया तो ऊपर दशमलव बढ़ गया। ठीक है, कोई डाउट ना किसी को? हमने तीन अंक तक निकालना है दशमलव के बाद, लिखा नहीं बट मैंने बना लिया है। तो नौ में से दस में से एक गया नौ, जोड़ा उतार लिया, बन गया, ठीक है। अब बताओ छः का भाग कितनी बार जाएगा? दस में एक बार जाएगा ना, अगर दो बार ले जाए ज़्यादा हो जाएगा, एक ही बार जाएगा। नौ में से छः गया तीन, नो डाउट। चल भैया कितनी बार गए? एक बार, एक ऊपर लिख दिया। अब क्या होगा? अब देखो यहाँ पे समझते चलना है, इधर वाला जुड़ेगा तो एक एक दो और ये छः, इधर एक जगह छोड़ के लिखना, ये घट चुके हैं। अब ऊपर से हमने अभी तक सिर्फ एक ही जोड़ा का यूज किया है, ये एक जोड़ा, यहाँ पे अब एक और जोड़ा उतारेंगे, हो गया। अब कितना बार ले जाओगे? हाँ। लगभग छः बार ना, छः बार ट्राई करके देखते हैं। चलो छः छंग छत्तीस, छः हासिल तीन, छः दूना बारह, तीन पंद्रह, हासिल एक, छः छः छत्तीस, एक सैंतीस, सही तो जा रहा है। अगर इसको सात बार ले जाएंगे, सात सत्ता उनचास, हासिल आया कितना? चार, सात दूना चौदह, चार अठारह, हासिल आया एक, सात छंग बयालीस, एक तिरालीस, तो ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, ये सही तरीका है। कितनी बार जाएगा? छः बार। इसको थोड़ा छोटा कर लूँ मैं, कोई डाउट नहीं इसमें ना, नो डाउट। चलो देखो अब इनको जोड़ेंगे, छः छः बारह, हासिल एक, दो एक तीन और ये छः, इनको घटाइए, दस में से छः गया चार, नौ में से पाँच गया चार, इसमें सुधार गया था आठ, आठ में से एक गया सात गया एक। कितना जोड़ा मैंने यूज किया? दो ना। इसी तरीके से आप एक जोड़ा और भी ऊपर से उतार लोगे और फिर से आप ऐसे भाग ले जाओगे। ठीक है, बस खत्म। कोई डाउट है तो बताओ।
नहीं ना? लिख लो फटाफट, छाप लो भैया, चलो। जो बच्चे एप्लीकेशन में ज्वाइन है वो ध्यान दें कि ये नंबर नाइन फोर फाइव फाइव से लास्ट में थर्टी सेवन है, ये आपके पास है ना? अगर है तो इसी पे मैसेज करिए, कोई डाउट है, कोई इंक्वायरी, अगर आप एप्लीकेशन में कोर्स लिए हैं तो उसी पे मैसेज करना जिससे जल्दी रिप्लाई मिले। तो ये क्लास यहीं तक, इसका अगला पार्ट भी आएगा अभी इसी का वर्गमूल का, फिर घनमूल भी आएगा, ठीक है? Just wait.